बड़ा सुन्दर सा गीप है ना छोटा सा दिल है छोटी है आशा हमारी भी आशा जैपुर्देव फेस्टिवल को इस बार करोना के टाइम में वर्च्वल रूप में करना पड़ा हमें तो हमारी भी आशा कोई बहुत ज़्यादा बड़ी नहीं थी लेकिन आप लोगों ने इतना प्यार दिया जो इतना हमें उच्सा बढ़ाया हमारा तो हम उसे आप तक इस रूप में ला पाए कि लगा कि शाज ये ब्लेसिंग इंडिस गाइज हो गया इसके लिए तैयारी करते हुए मुझे ध्यान आया कि भारतिय सिनेमा के जो भी कोई शक्स जुड़ा होगा ऐसा हो नहीं सकता कि उसको जगदीब जी का नाम नहीं याद हो जब पिक्चर देखके बाहर निकलता था कोई तो कोई और छाप हो ना हो जगदीब जी की छाप बहुत गहरी होती थी सुर्मा भुपाली हो या किसी भी रूप में वो आते थे तो मैंने उनके सुपुत्र जावेद जाफरी साब से बात की मैंने का आप कुछ देव साब के यादों के बारे में जगदीब जी दौरा जो काम किये गए होंगे देव साब के साथ अगर उसका कुछ थोड़ा सा हमसे बातचीत करेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा तो जावेद जी ने पुरी महबत दिखाई और एक प्यारा से वीडियो बनाके भेजा आइए सुनते हैं वो क्या क्या हैं देव साब के बारे में आदाब, नमशकार, मैं हुजावेज जाफरी और जैपूर देव फेस्टिवल, very interesting, it kind of caught my eye और the evergreen देवानन सोसाइटी जो फॉर्म हुई है और ये रवी कामरा सहब ने इसको फॉर्म किया है it was quite very touching because क्या है कि ये जो हमारे, जिसने मैं हमेशा कहता हूँ कि हिंदुस्तान के लोगों को दो चीजों से बहुत लगा हूँ है, एक है माँ और दूसरी है सिनिमा सिनिमा का इतना हम पर influence, असर, हमारी जिन्दगी का एक एहम हिस्सा बन जाता है सिनिमा, हिंदुस्तान में और इस सिनिमा के जो stars हैं, सितारे हैं, ये लोग इतना कुछ हमारी एक यादों का एक बहुत एहम हिस्सा बन जाते हैं और बड़ी खोशी हुए जो रवी कामरा साफ से मेरी बात हुई और उन्होंने का के देव साहब के साथ आपकी कुछ यादें वाबस्ता हूं तो आप भी उन्हें शेर करें हमारे साथ तो मेरे फादर ने एक फिल्म की थी देव साहब के साथ बुलिट बुलिट नाम था फिल्म का जो विज्यानन सहाब ने डिरेक की थी और मेरे फादर का बड़ा अच्छा भोलता है उसमें और हालके मेरे फादर तो 1950 से 1949 से इस इस इंडस्ट्री में है तो यह सब जो प्यारे प्यारे हमारे महान का लाकार गुजरें और दिल्ब साहब देव साहब दिल्ब साहब तो अब भी हैं परमात्मा उनको सहत और हयात देव साहब राज कपूर साहब गुरुदत साहब बिमल र इतना अच्छा काम किया है हमारे फादर ने तो वो हमेशा देव साहब के बारे में I think उनोंने हमेशा ये कहा कि बहुत ही डिगनिफाइड बहुत ही डीसिंट और एक वर्कोहॉलिक के काम हर वक्त उनके जहन में काम क्या करना है ये कैसे करें वो कैसे करें वो फ्रिवलिस व वारे मीं बात करते थे आँ तो मैंने दो फिल्मे की उनके साथ एक थी लशकर और दूसरी थी अफरिए अपन के फरिश्टे अवन के फरिश्टे रिलीस नहीं हुए एक बहुती कुछ डिरेक्टर प्रोड्यूसर के लिए काम किया था कि वो हमेशे अपनी फिल्मों में काम किया करते थे एक हाथ सो लशकर में वो विजिलांटिक किसम का रोल था वो उन्होंने ऐसा रोल को भी पहले किया नहीं था कि एक प्रोफेसर है उसकी वाइफ को मार के बहन को रेप कर दिया है और वो अब एक बदला लेने में एक शरीफ प्रोफेसर किस तरह से बदला लेता है और इक चार लोगों को अपने साथ जोडता है यह प्रोफेसर और इसमें हेमंत बिर्जे, अनन्त अधित्या पंचोली, सुमित सैगल और मैं, हम चारों को जोड कि किस तरह से ये जो ड्रग माफिया है, इससे गैंग से हम लड़ते हैं और जंग उनसे करते हैं, तो शूटिंग में याद है कि देव साहब और पूरी फिल्म में हमने काले कपड़े पहने, जो भी, हम सब ने ब्लैक ड्रेसेश पहने, और देव साहब एक बार हम शूटिंग कर रहे थे, मुंबई में नेरिमन पॉइंट एक जगा है, और गर्मी थी, शिदत की गर्मी, 36, 37, 38 डिग्रीज, और वो पत्थर है नेरिमन पॉइंट पे, तो बहुत गर्म हो जाता है, और हम सब मतलब गाने का सिक्वेंच था, और हम शूट कर रहे और गर्मी जैसे, शौट टेक कट हुआ, और हम जाके चतरी के नीचे या कोई छाओं में हम बैड गए, देव साहब खड़े वे, काले कपड़े पहने वे, उनका तो स्वेटर और ए फोवजा गवागोश, और हम बोल रहें के, आधे, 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 और कमाण गाइस कमाण, लेश गो, लेश गो, लेश गो, लेश गो, वो एनशी वाज मतलब इतनी इनफेक्शेस थी, और हम सब एक्दम प्लेप होजाते थे, देश आधे साहब के और उस वक्त मुझे एक बात याद आई कि बहुत लोग खड़े रहे के शूटिंग देख रहे थे तो एक किसी ने क्राउट से पूछा कि देव साहब आपकी एज क्या है तो एक सेकेंड के लिए देव साहब पॉज हुए थोड़ा उसको देखा मतलब हलका सा अनॉड भी थे और फिर कहा जितनी भी बना लो that's it and he laughed it away and उनके अंदर ये हमेशा था के अंग्रेजी में कहावत है a man is as old as he thinks so he always thought young or picture he said you have to be young in your mind to be young in your body oh you know some people think ajeev I know but there is a lot of truth in that because it's in your mind if you think you're young you want to think young and I think that kept him going और मेरे साथ भी हमने एक शो किया दर टीवी पर बोगी बोगी उसमें because हम 17 सालों तक वो शो चला और बच्चों के साथ थे तो मैं अब realize कर रहा हूं कि वो जो 17 साल मैंने ये बच्चों और यंग्स्टर्स के साथ गुजारे उसने मुझ पर कितना असर किया और how effective it was to keep me young and so देव साथ के साथ ये था और काम में focused वो कभी set नहीं छोड़ते थे normally क्या होता है actors जाके अपने makeup room में बैठ जाएंगे या अपने van जो होती है उसमें बैठ जाते हैं देव साथ never वो set पे बैठ है रहते थे शॉट को देख रहे हैं actor क्या कर रहा है camera कैसे लगा हुआ है वो पूरा you know I think बहुत ही प्रेड़ना मिलती है मिली है उनसे और मतलब एक complete जो actor किस तरह पूरी film में घुस जाता है यह नहीं क्या मैंने अपना शॉट दे दिया मैं चला गया नहीं नहीं वो देखते हैं कि क्या हो रहा है वो शॉट कैसे दे रहा है अब मुझे क्या करना होगा और यह पूरी चीज एक बंद कैसे रही है सो काम आजकल नहीं है यह यह लोग आपको नहीं में लेव साफ वादन एक्सेप्शन वो एक एक वो कहते ना वन पीस थे मेरी खुशकिसमती रही कि मैंने दो फिल्मों में उनके साथ काम किया और यह बहुत जब वो गुजरे तो मुझे एक जैनुनली बहुत अफसोस हुआ था मेरे फादर और में हम दोनों गए थे शर्दान जी ली शर्दान जी ली के लिए एक बहुत ही प्यारा और खुबसूरत इतिहास फिल्मी इतिहास हिंदी इतिहास का एक चापटर का एक बहुत इंप्टन चापटर देवानन साहव रहे है और यही प्रात्ना है कि उनकी आत्मा को जहां भी है शांती से रहे और आज तक जो लोग उनसे प्रेड़ना लिये हुए है including me life goes on and on and on और मेरी यही प्रात्ना है आप सबसे भी कि आप जो उनको श्रद्धान जले अर्पित करते हैं इस festival के जरीए आप भी उसी तरह यंग रहें दिल से और दिमाग से God bless you all बहुत बहुत प्यार शुब काम नहीं जाहें